हेलो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं विंटर का सीजन है और मार्केट में ग्रीन मतर भी बहुत मिल रही है तो चलिए आज हरे मतर की चटपटी चाट बनाते ही तो देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें कौन-कौन से इंग्रीडियेंट चाहिए होंगे दो कप ताजे हरे मतर, एक प्याज कटा हुआ, एक टमाटर कटा हुआ, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, नमक, तीन से चार हरी मिर्च कटी हुई, काली मिर्च पाउडर, चाट मसाला सबसे पहले हम मतर को बॉइल कर लेंगे, बॉइल करते समय इसमें हलका सा नमक डाल देंगे मतर को मैंने बॉइल कर लिया है, देखे इतना इस तरह से बॉइल कर लेना है आपको, अब चलिए नेक्स्ट प्रोसेस पर कड़ाई रख देंगे, तू टेबल स्पुन ओईल डाल देंगे, ओईल को गरम कर लेंगे, ओईल के गरम होते ही हरी मिर्च डाल देंगे प्याज डाल देंगे, प्याज को अच्छे से सॉफ्ट होने तक पका देंगे, प्याज हलके से सॉफ्ट हो चुके हैं, प्याज को ब्राउन नहीं करना है, अब हम इसमें टामातर मिक्स कर लेंगे, तमाटा को डगके गला लेंगे, चेक कर लेंगे, देखे टमाटा रख्षी से जल चुके, अब हम इसमें मसाले अट कर लेंगे, हाफ टेबल स्पून हर्दी पावडर, हाफ टेबल स्पून रेट चिली पावडर, काली मिर्च पावडर हाफ टेबल स्पून, चात बासाला हाफ टेबल स्पून, अच्छे से मिक्स कर लेंगे, मसाले अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है अब हम इसने उबले हुए मतर ही लालेंगे मसालो को अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर लिया है अब हम इसमें स्वाप के अनुसार नमक मिक्स कर देंगे मतर को बॉइल करते समय नमक डाला था इसलिए नमक अपने स्वाप्या मिक्स कर लेंगे गैस की फ्लेम लो कर लेंगे और इसे ढटके दो मिनट के लिए पका लेंगे दो मिनट बाद चेक कर लेंगे देखिए रेडी है सर्व करने के लिए गैस की फ्लेम आफ कर देंगे और इसे सर्व कर लेंगे थोड़ा इस पर प्यास डाल देंगे कटा हुआ टमाटर डाल देंगे तीखा ज्यादा पसंद करते हैं तो खेली फ्लेक्स डाल देंगे और हरा धन्या डाल देंगे रेडी है विन्टर स्पेशल चटपटी मटर चाट ज्यादा देंगे झाल झाल ज्यादा झाल झाल तो ङमाटर टान देंगे झाल झाल